हेलो फ्रेंड्स, हर शादी पार्टी की जान और सभी की पसंद, बच्चों से लेके बड़ों तक, ये है फ्रेंड्स मूंग की दाल का हलवा, जो कि देखकर ही कितना एकदम रिच लग रहा है ना। इसको बनाना बहुत ही आसान है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Arti और अपने channel delicious recipes by Arti में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन की घंटी भी ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, मूंग की दाल का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मूंग की धुली हुई दाल। ये मैंने एक कप ली है। नाप के लिए आप घर की कोई भी कटोरी या कप सेट कर सकते हैं, फिर उसी से आप पूरा मेज़रमेंट लें। इसको पानी डालकर हम बहुत अच्छे से तीन से चार बार धो लेंगे। जब तक कि दाल एकदम आपको साफ दिखाई ना देने लगे तब तक हम इसको धोते रहेंगे। ये देखिए, क्योंकि दाल में पॉलिश होती है इसीलिए उनमें अपनी अच्छे से वो साफ़ नहीं होती हैं। तो जब तक हम उसको रगड़ रगड़ हाथों से साफ़ नहीं करेंगे तब तक उनमें स्टार्च रहता है थोड़ा सा, तो इसीलिए इसको दालों को धोना बहुत ज़रूरी है। तो जब हम दाल अच्छे से धो लेंगे फिर उसे हम एक छन्नी के ऊपर निकाल लेंगे। मूंग की दाल का हलवा तो सभी को बहुत पसंद आता है, लेकिन इसको बनाना थोड़ा सा मतलब नॉर्मल हलवे से थोड़ा सा इसमें ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसीलिए तसल्ली से आज हम मूंग की दाल का हलवा बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसका पानी एकदम निकल गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक पेपर लेंगे और उसके ऊपर एक साफ़ कपड़ा बिछाएंगे और उस पर इस दाल को हम थोड़ा अच्छे से फैलाकर सुखा लेंगे, जब तक कि एकदम थोड़ी सी मतलब ऐसे इसका पानी पूरा अच्छे से सोख ना जाए तब तक हम इसको पंखा चला के सुखा लेंगे। थोड़ा सा इसको दबा लेंगे कपड़े से इस तरीके से, जिससे कि उसमें जितना भी पानी होगा वो पूरा कपड़ा सोख लेगा। और बस 10 मिनट के लिए इसको पंखे के नीचे छोड़ देंगे तो ये अच्छे से खिली खिली दाल एकदम हो जाएगी। तो देखिए दाल भी ये अब अच्छे से सूख चुकी है, हल्की गीली है छूने से, लेकिन इसका पानी पूरा सूख गया है। तो अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम इसको dry roast करेंगे। बहुत ही धीमी आंच पर हम इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही पेशेंस का काम है इस हलवे को बनाना, तो मैं ये तो नहीं बोलूँगी कि ये 10 मिनट या 15 मिनट में बन जाएगा। ये जितनी देर में भी बनेगा इसका पूरा टाइम मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी और कैसे ये हलवा इतना अच्छा बनेगा वो सारी टिप्स एंड ट्रिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये दाल अच्छे से भुन चुकी है, इसकी आवाज़ आ रही है। ये देखो, जब हम इसको चला रहे हैं ना तो एक खन खनक सी आवाज़ आ रही है। बस इसको थोड़ा सा ठंडा करके अब हम इसको मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। हमें इसका कोई पाउडर नहीं बनाना है, इसको हम थोड़ा coarsely पीसेंगे, मतलब कि हल्की सी दानेदार।
ये देखिए, जब हम इसको छुएंगे ना तो थोड़ा सा दाना आपको फील होगा इसमें। एकदम फाइन पाउडर ये नहीं बनाना है इसको। तो बस अब हम डालेंगे कढ़ाई में घी, Desi ghee, जो कि थोड़ा भरपूर मात्रा में इसमें डलता है। फिर भी आप अगर कम खाते हैं तो थोड़ा कम कर सकते हैं। तो बस इसमें अब हम अपने dry fruits को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। dry fruits आप अपनी मनपसंद डाल सकते हैं। मैंने इसमें बादाम, काजू, थोड़ी चिरौंजी और एक चम्मच में से मैंने इसमें खरबूजे के बीज डाले हैं। इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है हलवे में।
इस सारे dry fruits को हम एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है dry fruits के ये भुनने से। तो बस अब मैं इसमें थोड़ा सा घी और डालूँगी उसी pan में जिसमें कि मैंने dry fruits को भूना था। तो बस जो दाल को हमने पीस कर रखा था अब उसे हम इसमें डाल देंगे और घी के साथ इसको मिक्स करके अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले जब मैंने सूखी दाल पीसी थी तो उसे भूनने में मुझे पूरे दस मिनट लग गए थे। अब पीसने के बाद जब मैं दोबारा इस दाल को को भून रही हूँ तो अब देखते हैं कि इसमें कितना टाइम लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर एकदम अलग है, अभी पीला पीला दिख रहा है। और एक सबसे ज़रूरी टिप जिससे कि हलवा आपका एकदम दानेदार बनेगा, तो मैंने इसमें एक चम्मच सूजी डाली है। मतलब मैंने डेढ़ चम्मच इसमें डाला है, एक चम्मच फुल और एक चम्मच आधा, क्योंकि ये पतली सूजी है। और एक चम्मच मैंने इसमें बेसन डाला है। अब दोनों को हम साथ में ही दाल के साथ अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि सूजी और बेसन भी बहुत अच्छे से भुन जाएगा। तो फ्रेंड्स, दूसरी तरफ हमें चाहिए इसमें दूध, क्योंकि इसमें हम खोया यूज़ नहीं करेंगे। तो दूध में मैंने कुछ केसर के धागे डाले हैं। ये पूरी तरीके से optional है, अगर आपके पास हैं तो डालें, नहीं तो आप कोई फूड कलर भी डाल सकते हैं। तो उस तरफ हमने दूध को उबलने के लिए रख दिया और इस तरफ हमारी दाल भी धीमी आंच पर हम इसको भून रहे हैं। दाल को लगातार चलाते रहना है, ये ध्यान रखें आप। इसको बराबर चारों तरफ से हमें भूनना है। ये देखिए, इसका कलर अब धीरे धीरे चेंज होने लगा है। आपने ध्यान दिया होगा कि पहले दाल एकदम पीले से कलर की आपको दिखाई दे रही थी, लेकिन अभी दाल में के कलर में काफ़ी चेंज आ रहा है भूनते भूनते। तो देखिए फ्रेंड, दाल अब अच्छे से भुन चुकी है। तो मैंने इसमें ये आधा कप गर्म पानी डाला है। गर्म पानी इसलिए डाला है जिससे कि दाल अच्छे से फूल जाएगी और थोड़े टाइम की भी बचत हो जाएगी। तो पानी डालकर ये देखिए, दाल को जब हमने दोबारा से इसको भूना है तो कितनी खिली खिली लग रही है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। ये मैंने पूरे दो कप दूध इसमें डाला है। ये अगर हम इसको वेट से बोलें तो ये हाफ के जी दूध है, फुल क्रीम दूध है, पूरी मलाई के साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है इसको। और अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे लगातार।
बहुत ही टेस्टी बनता है ये हलवा फ्रेंड्स। हाँ, थोड़ा टाइम तो इसमें लगता है, लेकिन बनने के बाद जब आप इसको खाएंगे तो आप अपनी मेहनत की मिठास को महसूस करेंगे कि कितना अच्छा आपने ये हलवा बनाया है। तो देखिए इसको अब हम लगातार चलाते रहेंगे और देखिए इसका कलर एकदम सफ़ेद दिख रहा है अभी, क्योंकि इसमें हमने दूध डाला है। तो जिस कप से हमने दाल ली थी उसी कप से अब हम इसमें एक कप चीनी डालेंगे, क्योंकि जब हम कोई वेट से चीज़ लेते हैं जैसे 200 ग्राम 250 ग्राम, तो अब घर में सबके पास वेट मशीन तो होती नहीं है, तो इसीलिए कप या कटोरी से जब हम सेट कर लेते हैं मेज़रमेंट तो हमें उससे बनाना बहुत आसान हो जाता है। तो अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। चीनी डालने के बाद थोड़ा सा और पतला हो गया है, तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा घी करके डालते रहेंगे। इस हलवे को बनाने के लिए मेरा पूरा डेढ़ से 200 ग्राम के आसपास घी इसमें लग गया है। इसको आप पकड़ लीजिए कढ़ाई को किसी भी सरसी से या किसी कपड़े से और पकड़ के मजबूती से आप इसको अच्छे से चलाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से भुन रही है और इसमें कोई भी आपको गुठली या कोई भी लम्स इसमें आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे अभी। इसका मतलब है कि हमारी जो दाल है ये बहुत अच्छे से भुन चुकी है। अब मैंने इसमें एक बड़ा कलछुल घी और डाला है। इस कलछुल में मैंने इसको मेज़र किया हुआ है, तीन बड़े टेबलस्पून इसमें घी आता है। और बस इसको अब हम अच्छे से चलाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका इंडिकेशन है कि ये हलवा परफेक्ट बन रहा है, कि जो हलवा है वो कढ़ाई को छोड़ रहा है। नीचे से देखिए कढ़ाई एकदम साफ दिख रही है, बिल्कुल क्लीन, कहीं से कोई चिपक भी नहीं रही है और इजीली मैं इसको चला पा रही हूँ। तो मतलब कि जो दाल हमने भूनी है वो परफेक्ट भुनी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी है, बहुत अच्छी खुशबू इस समय इसकी आ रही है, पूरे घर में इसकी खुशबू फैली हुई है। बहुत ही टेस्टी बनता है। ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करें। तो बस जो हमने पहले dry fruits को फ्राई करके रखा था वो मैंने अब इसमें डाल दिए हैं। इसमें एक्चुअली जब हम ऑथेंटिक तरीके से इसको बनाते हैं तो इसमें खोआ डलता है, लेकिन हर समय खोआ हमारे पास नहीं होता है, तो इसीलिए हमने इसे दूध के साथ बनाया है। फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन की घंटी भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो बस फ्रेंड्स, अब हलवा हमारा बन चुका है, तो इसको हम करेंगे सर्व। सचमुच बहुत ही दानेदार हलवा बना है। अगर आप भी इसी मेज़रमेंट और इन्हीं टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ ये हलवा ट्राई करेंगे तो आपका हलवा भी ज़रूर बहुत ही परफेक्ट बनेगा और सभी को बहुत पसंद आएगा आपके घर में। तो फ्रेंड्स, इस हलवे को बनने में ऑलमोस्ट 40 से 45 मिनट लगे हैं। तो बहुत ही तसल्ली से मैंने इसको बनाया है और वही आपके साथ पूरा परफेक्ट टाइम मैंने आपके साथ इसका शेयर किया है। तो ऐसा नहीं है कि 10 मिनट में बन जाएगा, टाइम इसमें ज़रूर लगेगा, हाँ, लेकिन बनने के बाद आपको बहुत पसंद आएगा, ये मेरी गारंटी है। तो फ्रेंड्स, अब मैंने इस पर थोड़े से dry fruits और डाले हैं ऊपर से और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाली है। आपने देखा होगा कि शादियों में भी जब हम ये मूंग की दाल का हलवा खाते हैं तो बड़ा कलरफुल सा दिखता है, तो उसमें टूटी फ्रूटी होती है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ये रेसिपी को ट्राई करें, ज़रूर से ज़रूर बनाएं, अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इन्जॉय भी करें।